हेलो दोस्तो एक बार फिर से स्वाकत है आपका हमारी इस चैनल में तो दोस्तो आज हम आपको धुनिया के पास सबसे अजीब और सामदार घर दिखाने जा रहे हैं जिनें देखकर आपका मन एक बार इस घर में रहने का जरूर होगा ये घर नायमल घरों से काफी अलग है जिनके बनावाट सजावाट को देखकर आप चोग जाएंगे तो दोस्तो अगर आप भी जानना चाते हो इन घरों के बारे में तो वीडियो को लास तक जरूर देखना और अगर आप ऐसे इंट्विडियो देखना पसंद करते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले तो चलिए जानते हैं घरों के बारे में इस घर से जुड़ी एक दुखत भरी घटना यह है कि जिस बेक्त ने इसे बनाने में 30 सा लगा दिये वो इसे कंप्लेक होते हुए नहीं देख सका क्योंकि इसके बनने से पहले उसकी मोथ हो गई तभी से यह घर विरान पड़ा है जो पूरी तरह से स्टील से बना हुआ है इसके खिड़की से एक खुशुरत जहिल नजर आती है खान के आज तक यह पता नहीं चलपाया किसे बनाने का आइडिया कहां से मिला था और उसने इसे स्टील कही कुशु बनाया अगर आपको अकेले में लहना पसंद है तो यह घर आपके लिए नहीं बना क्योंकि इस घर के दिवारों से लेकर खिलकी और दर्वाजों को पूरी तरह से कांच से बनाया गया है जो कि जापान में मुझूद है इस घर के माली का कहना है कि वो यह एक ऐसा घर बनाना चाहते थे यह से पहले किसी ने भी नहीं बनाया आज यह घर लोगों के लिए टूरिस्ट पलेस बन चुका है अपसाइड डाउन हाउस सड़क के किनारे बनाई यह घर हर किसी का ध्यान अपनी और खीच लेता है जिसकी वज़ा इसके अजीब डिजाइन यह न स्रीब बाहर से उल्टा नजार आता है बलकि इसके अंदर की सभी चीज़े उल्टी न जाराती है जिसे देखकर इसा लगता है जैसे यह और किसी दूसरी जगह से आकर यहां गिर गया हो इन विजीवल हाउस यह किसी भी इनसान के आँखों खुद धोका दे सकती है जिसकी वज़ा इसका काच का बना होना जिसके काडरी घर आसपाच के अताओलर में इस तरह से घुल मिल जाता है जिसे लोगों को इसे देख पाना ठोड़ा मुश्किल हो जाता है खासतोर पर रात को या फिर बर्फ के दिनों में, यानि सर देयों में किलिफ हाउस अभी इस घर को बनाया नहीं गया इसका स्रीप प्रोटो टाइप तैयार किया गया है यह पहाड के चूटी के किनारे बनाया जाएगा जो कि पांच मंजिला इमारत होगी इसके निचले हिस्से में आपको हवा में लटकता हुआ एक स्विमिंग पूल दिख जो आपको स्वर्ग में रहने का हिसास दिलाएगी दा पूल हाउस पहारों के उपर मोजूद यह घर छुतिया मनाने के लिए एकदम परफेक्ट यहां से समुद्र का किनारों काफी कुछ सूर्द नजर आता है इससे सबसे पहले उनने सोटातर में बनाया गया जो पूरी जो तूफान नहीं से कौफी नुकसान पहुंचाया जिस वाज़ा से साव 2-13 में से वापस रिप्रेडिंग किया गया आज यह अस्ट्रेलिया का सबसे खुश्चूरत जगह में से एक बन चुका है यहां फोटो की चुआने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं जोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी तो फिर वीडियो पर लाइक कीजिए और अगर आप हमारी इस चैनल में हैं और आप एसे ही इस टेस्टिंग वीडियो को देखना पसंद करते हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें आज की इस वीडियो म बस इतना ही फिर मिलूँ आपसे नए वीडियो में तब तक के लिए जाहें हूँ